Hello students, welcome to newspaper reading article 22। अब जैसा कि हमारा रीडिंग का पर्पस है कि हम हर तरीके की रीडिंग करें, मार्केटिंग से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड, नेचर एंड साइंस से रिलेटेड, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड, तो उस उद्देश्य को याद रखते हुए आज का हमारा जो है अगला आर्टिकल है and the article is Burger King IPO explained. तो there will be many new terms जो हम सीखेंगे इस आर्टिकल के दौरान, जिसमें से पहला है IPO. Will investors gain on listing. Listing क्या होती है उसके बारे में बात करेंगे। अब ये जो आर्टिकल है हाल ही में इंडियन एक्सप्रेस में छपा था एक्सप्लेन सेक्शन में, इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप newspaper की साइट पर जाके पढ़िएगा इस आर्टिकल। Let's begin. शुरुआत में ही कुछ टर्म्स क्लियर करेंगे, जैसे कि हमारा टाइटल था कि Burger King IPO explain. Burger King के बारे में सबको पता है कि एक Burger King एक ऐसा जॉइंट है जहाँ पर आके बर्गर खाते हो आप, ज़्यादातर मॉल्स वगैरह में आपको देखने को मिल जाता है। तो अभी इतनी ही नॉलेज है आपको उसके बारे में। आज हम बात करेंगे Burger King IPO के बारे में। तो what is an IPO, सबसे पहले तो ये समझते हैं IPO क्या होता है। IPO is initial public offering, is the process by which a private company can go public. तो IPO एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है, जिसके माध्यम से एक Private company जो है वो Public company बन जाती है। कैसे? By sale of its stocks या Shares टू जनरल पब्लिक। इस तरीके से अपने शेयर बेच के इसको आम जनता को, जनरल पब्लिक को। अब यहाँ से हमारे दिमाग में आता है कि शेयर क्या होता है, Public company क्या होती है, Private company क्या होती है। पहले इतना समझ आ गया कि IPO एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से एक Private company Public company बनती है अपने शेयर जो है पब्लिक को बेच के। शेयर किसको बोलते हैं? शेयर देख लेते हैं। Shares represent ownership of a company. Share क्या है? कंपनी की मालकियत। कंपनी के आप कितने हिस्से के मालिक हैं वो आपका शेयर है। When an individual buy shares in your company, जब कोई इंडिविजुअल शेयर खरीदता है आपकी कंपनी का, वो आप उस कंपनी के ओनर्स में से एक बन जाता है, उस कंपनी के मालिकों में से एक बन जाता है। अपना Shares भी बहुत तरीके के होते हैं। कोई शेयर ऐसा होता है जो सिर्फ आपको मुनाफे की हिस्सेदारी देता है, कोई शेयर ऐसा होता है जो आपको मैनेजमेंट का भी हक देता है, कोई शेयर आपको डिसीजन मेकिंग का भी हक देता है। तो अभी हम उसमें नहीं जाएंगे उस डिटेल में, क्योंकि हम कॉमर्स नहीं पढ़ रहे हैं, हम जो है हम सिर्फ बेसिक जानकारी ले रहे हैं जो अखबार पढ़ने में हमारे को मदद करे। तो IPO समझ आ गया, शेयर समझ आ गया। आप किसी कंपनी के शेयर जब खरीदते हो तो आप, आपका उसका मुनाफे में हिस्सा हो जाता है, आप उसके ओनर बन जाते हो, ठीक है। फिर Public company और Private company किसको बोलते हैं? The public company refers to a company, public company जो है रेफर करती है कंपनी को that is listed on a recognised stock exchange, जो किसी स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड हो, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज आपने सुना हुआ है। तो अगर कोई कंपनी किसी स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, लिस्टेड का मतलब ऐसे समझ लो रजिस्टर्ड है, and its securities are traded publicly, securities का मतलब शेयर समझ लो, और उसके शेयर अगर ट्रेड होते हैं, खरीदे बेचे जाते हैं पब्लिकली।
तो उसको हम Public Company बोलते हैं। A private company is one, private company वो होती है that is not listed on a stock exchange, जो किसी स्टॉक एक्सचेंज पर रजिस्टर्ड नहीं होती, किसी स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड नहीं होती, and its securities are held privately by its members, और उसके जो Shares होते हैं, उसके जो सिक्योरिटीज होती हैं वो प्राइवेटली होल्ड किए जाते हैं उसके सदस्यों के द्वारा। तो देखो अब क्या है ना, वैसे तो एक आर्टिकल पढ़ना है अखबार का, लेकिन नॉलेज बढ़ गई। IPO समझ आ गया क्या होता है, शेयर किसको बोलते हैं समझ आ गया, Public Company और Private Company किसको बोलते हैं। इत, इतनी ही जानकारी लेकर अगर आगे बढ़ोगे ना तो आपको ये अखबार का आर्टिकल समझ आ जाएगा। स्टूडेंट्स ये याद रखना है आपने कि आप जब एग्जाम में बैठोगे तो वो किसी भी तरीके का आर्टिकल आपके सामने रीडिंग Comprehension में आ सकता है, आपके सेंटेंसेज में, एरर्स में, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड आ सकता है। तो उसी के लिए हम अपने आप को तैयार कर रहे हैं इस newspaper reading के माध्यम से। शुरू करते हैं। Burger King IPO allotment की बात हो रही है तो हमें बताइए। The initial public offering of Burger King India Limited, initial का मतलब शुरुआती, प्रारंभिक, तो जो शुरुआती IPO हुआ Burger King इंडिया लिमिटेड का, इवोक्ड, इवोक्ड मेन वर्ब हो गया, उसने इवोक किया अ मैसिव Oversubscription. जब हम किसी चीज को, कोई चीज कुछ इवोक करती है तो वो क्या करती है, उसका कारण बनती है, कुछ इफेक्ट प्रोड्यूस करती है। फॉर एग्जाम्पल किसी इंसिडेंट ने कोई मेमोरी इवोक कर दी तो आपको उस इंसिडेंट की वजह से वो मेमोरी आ गई, वो याद आ गई। किसी इंसिडेंट ने एंगर इवोक कर दिया तो उस इंसिडेंट की वजह से आपको गुस्सा आ गया। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो प्रारंभिक IPO हुआ Burger King इंडिया लिमिटेड का, वो कारण बना एक मैसिव, मैसिव का मतलब मैं बताया कोई चीज़ जो बहुत बड़ी होती है साइज में, क्वांटिटी में, तो उसको मैसिव बोला जाता है। वो कारण बना एक मैसिव Oversubscription का ऑफ 157 टाइम्स। अब इतनी सी बात अगर समझ आ गई तो पूरा आर्टिकल समझ आ गया। अभी हमने ये बोला कि जब कोई Private Company Public Company बनती है तो वो क्या करती है, शेयर बेचती है आम जनता को। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि Burger King ने IPO करा, अपने शेयर बे, बेचने की कवायद करी, वो शेयर लेकिन ओवर सब्सक्राइब हुआ। ओवर सब्सक्राइब का मतलब ऐसे समझिए कि मान लीजिए उन्होंने बोला था कि हम अपने शेयर बेचेंगे और एक्स शेयर बेचेंगे, लेकिन जो एक्स शेयर की डिमांड आई वो एक्स नहीं आई, वो 157 टाइम्स आई, उसकी एक सौ सत्तावन गुना डिमांड आ गई उनके Shares की। तो इसको बोला जाता है Oversubscription. सब्सक्रिप्शन का मतलब कितने लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं, जरूरत से ज़्यादा लोग उसको सब्सक्राइब कर रहे हैं, इसीलिए उसको बोला गया Oversubscription. आगे एक प्रश्न पूछा गया, what are the chances of allotment. अब ऐसे केस में जबकि Burger King का जब IPO हुआ और उसको ओवर सब्सक्राइब करा गया, यानी जितने लोगों से उम्मीद की उसके एक सौ सत्तावन गुना उसको ओवर सब्सक्राइब करा गया, तो ऐसे में क्या चांसेस है अलॉटमेंट के, शेयर अलॉटमेंट कैसे होगा, will there be a premium on listing, क्या लिस्टिंग में प्रीमियम भी होगा, ये भी समझ लेते हैं, बहुत आसान है। देखो किसी भी चीज़ की जब डिमांड ज़्यादा होती है तो उसका दाम बढ़ता है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ तो डिमांड एक सौ सत्तावन गुना ज़्यादा है तो दाम बढ़ेगा शेयर का। अब आप अगर आगे जाके पढ़ेंगे तो Burger King ने अपने शेयर को साठ रुपये के दाम पे जो है बोला था कि हम साठ रुपए के दाम पे शेयर बेचेंगे, लेकिन क्या एक सौ सत्तावन गुना डिमांड आ गई तो उसका दाम बढ़ेगा। तो वो यही पूछ रहे हैं क्या ऐसा होगा कि जब ये लिस्ट होगा स्टॉक एक्सचेंज में, जब ये रजिस्टर होगा तो क्या इसका दाम साठ ही रुपये होगा या प्रीमियम होगा? प्रीमियम का मतलब क्या बढ़े हुए दामों पे ये लिस्ट होगा? तो बेसिकली ये क्वेश्चन है जिसका जवाब भी मैं आपको बताता हूँ। अब हम तो ये आर्टिकल अब पढ़ रहे हैं, लेकिन Burger King का IPO हो चुका है और प्रीमियम लिस्टिंग में प्रीमियम था, यानी कि अगर मैं आपको बताऊं तो साठ रुपये का जो शेयर था वो 92% बढ़ के एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास जाके कहीं लिस्ट हुआ प्रीमियम। सिर्फ कारण क्या था? डिमांड। ज़्यादा लोगों ने उसको सब्सक्राइब करा, ओवर सब्सक्राइब करा, जिसका नाम था Oversubscription. आगे बढ़ते हैं। The rupees eight hundred and ten crore initial public offering of Burger King India Limited, जो 810 करोड़ रुपए का IPO था Burger King इंडिया लिमिटेड का। 810 करोड़ रुपए का IPO का मतलब क्या है कि कंपनी ने ये सोचा था कि हम 810 करोड़ रुपए के शेयर बेचेंगे, ये समझ लीजिए इसको। Which received over a huge over subscription is likely to be listed on the stock exchange early next week. तो बोल रहे हैं कि जो 800 करोड़ रुपए का जो IPO हुआ था Burger King इंडिया लिमिटेड का, जिसको मिला था, विच यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन हो गया, जिसको मिला था over subscription, is likely to, like is likely to का मतलब संभावना बताई जा रही है कि उसकी संभावना है लिस्ट हो जाने की स्टॉक एक्सचेंजेस में अर्ली नेक्स्ट वीक, यानी अगले सप्ताह के शुरुआती भाग में ही संभावना है कि वो लिस्ट हो जाएगा, रजिस्टर हो जाएगा स्टॉक एक्सचेंज में। Although it has made losses, हालांकि उसने नुकसान झेले हैं, the quick service restaurant chain, जिसको क्यूएसआर भी बोलते हैं, Burger King की बात हो रही है जो कि क्विक सर्विस रेस्टोरेंट चेन है, which is a joint venture. तो हालांकि उसने नुकसान झेले हैं, जो हमारा क्विक सर्विस रेस्टोरेंट चेन है जो कि एक जॉइंट वेंचर है। जॉइंट वेंचर भी बहुत आसान है, जब दो कंपनियां मिलके बिजनेस एक्टिविटी करती हैं, टर्म्स एंड कंडीशन डिफाइन कर लेते हैं कि इस टर्म्स एंड कंडीशन में करेंगे, वो जॉइंट वेंचर कहलाता है। तो जो कि जॉइंट वेंचर है BK Asia Pac private limited के बीच में, जो कि सब्सिडरी है। मैं यहाँ पर ऐसे भी लिख सकता था which is a subsidiary, that is a subsidiary, comma लगा के भी लिख सकता हूँ। जो कि सब्सिडरी है Burger King होल्डिंग की। सब्सिडरी का मतलब हमने पिछले एक आर्टिकल में पढ़ा था, अगर कोई कंपनी सब्सिडरी होती है तो एक बड़ी कंपनी का हिस्सा होती है। तो यानी कि BK Asia Pac private limited जो है वो Burger King होल्डिंग की होल्डिंग का हिस्सा है। तो ये जो जॉइंट वेंचर हुआ ये BK Asia Pac private limited के बीच में हुआ और F N B Asia venture Singapore private limited के बीच में हुआ। और ये जो जॉइंट वेंचर है, ये जो क्विक सर्विस रेस्टोरेंट चेन है, is like is unlikely to disappoint investors analyst से। एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि ये जो जॉइंट वेंचर हुआ है और ये जो क्विक सर्विस रेस्टोरेंट चेन है, ये संभावना ये नहीं है कि ये डिसअपॉइंट करेगा इन्वेस्टर्स को, यानी कि जो निवेशक शेयर खरीदेंगे वो निराश नहीं होंगे इसके शेयर खरीद के।
How was the IPO received by investors? तो ये जो IPO था इसको कैसा रिस्पॉन्स मिला निवेशकों का? The IPO evoked a massive Oversubscription of 157 times. Repeat हो रही है बात, रिस्पॉन्स तो दिख ही रहा है कि Oversubscription हुआ, एक सौ सत्तावन गुना Oversubscription हुआ इसका। The retail individual investor segment of the IPO was subscribed over 68 times. अच्छा, इसको आगे बढ़ने से पहले ना मैं आपको तीन भाग बताना चाहता हूँ। जब भी IPO होता है ना, तो जो शेयर ऑफर करे जाते हैं खरीदने के लिए, तो वो क्या होता है, तीन सेगमेंट्स को ऑफर करे जाते हैं, जिसमें पहला सेगमेंट है रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स। घबराना नहीं है इसको देखकर। रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स कौन हो गए? आपके और मेरे जैसे लोग, जो कि बहुत बड़ी वैल्यू के शेयर नहीं खरीदते, बहुत ज़्यादा Shares नहीं खरीदते, वो रिटेल सेगमेंट हो गया। दूसरा सेगमेंट होता है qualified institutional buyers. Qualified institutional buyers में बैंक हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गए, इंश्योरेंस कंपनीज हो गई, म्यूचुअल फंड हाउसेज हो गए, ये जो है शेयर खरीदते हैं। और तीसरा सेगमेंट होता है वो उनको नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स बोलते हैं। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स वो होते हैं जो किसी इंस्टीट्यूशन का हिस्सा नहीं होते, लेकिन उनकी नेटवर्थ या जिनको मैं बोलूँगी अमीरी बहुत ज़्यादा होती है। फिर इनमें कुछ कंपनियां भी आ जाती हैं। तो तीन तरीके के जो है बायर्स होते हैं इन Shares के। आप ऐसा समझ लीजिए या ये समझ लीजिए कि जब भी IPO होता है तो तीन सेगमेंट को ऑफर करा जाता है, जिसमें retail investor, qualified institutional buyer और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होता है। तो यहाँ पर वो बता रहे हैं कि ये जो IPO जो है ओवर सब्सक्राइब हुआ एक सौ सत्तावन गुना, तो उसमें जो रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर सेगमेंट था उसमें IPO जो था वो was subscribed over 68 times, उसमें 68 गुना सब्सक्राइब हुआ। While the portion meant for, जबकि जो भाग meant for qualified institutional buyers के लिए था, जो भाग क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स के लिए था वो सब्सक्राइब हुआ 87 गुना, और जो नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के था वो 354 गुना जो है Oversubscribe हुआ। तो जितने भी सेगमेंट्स के लिए ये शेयर जो ऑफर किए गए थे उस सब सेगमेंट में ये जो शेयर हैं वहां पर Oversubscription देखने को मिला। The IPO included a fresh issue of shares worth rupees 450 crore. तो IPO में था, इस IPO में क्या शामिल था? फ्रेश इशू ऑफ Shares, ऐसे शेयर जो पहली बार इशू किए गए और उनका वैल्यू थी 450 crore. And the promoter entity, और जो प्रमोटर एंटिटी, प्रमोटर कौन होता है? प्रमोटर कंपनी या प्रमोटर कौन होता है? जो किसी कंपनी के गठन में योगदान दे, इनकॉर्पोरेशन में, फॉर्मेशन में, उसको ऑपरेशनल बनाने में मदद करे, वो होता है प्रमोटर। और promoter entity QSR Asia private limited ने बेचे, sold up to 6 crore shares जो उनके पास पहले से ही थे। तो देखो दो प्रकार के Shares बेचे गए, पहले तो नए शेयर हैं साढ़े चार सौ करोड़ रुपए, इसको बेच के कंपनी के पास साढ़े चार सौ करोड़ रुपए उन्होंने कहा कि हमारे पास आएंगे। छः करोड़ रुपए के share Q S R Asia private limited ने बोला, जो कि प्रमोटर कंपनी थी। प्रमोटर कंपनी मतलब जिसने Burger King जब बना होगा तो उसमें उसके गठन में, फॉर्मेशन, इनकॉर्पोरेशन में योगदान दिया होगा, तो उनके पास छः करोड़ रुपए के निजी शेयर थे, वो उन्होंने बेचे IPO के माध्यम से। Burger King India plans to use the IPO proceed. Burger King India जो है प्लान कर रही है इस्तेमाल करने के ये जो IPO के प्रोसीड्स है, प्रोसीड्स का मतलब रेवेन्यू, आय, टू ओपन न्यू स्टोर्स। तो वो प्लान करेगी जो ये आय मिलेगी, शेयर बेच के पैसा मिलेगा, उससे क्या करेंगे, नए स्टोर खोलेंगे और रिड्यूस करेंगे डेट को, अपने कर्ज को कम करेंगे। IPO का ना पर्पस यही होता है, जब भी कोई कंपनी IPO करती है, सोचो कि एक Private company क्यों पब्लिक जा रही है, वो इसलिए जा रही है क्योंकि उनको एक्सपेंड करना है। एक्सपेंड करने के लिए पैसा चाहिए। अब एक्सपेंड करने के लिए पैसा कहाँ से मिलेगा? जनता से मिलेगा, लोगों से मिलेगा, इन्वेस्टर्स से मिलेगा। या अब देखो दो ही, जैसे बोला ना, यहीं पर दोनों पर्पस बता दिए, या तो उन्होंने एक्सपेंड करना है या उन पर कर्जा, वो कर्ज कम करना है, तभी कंपनी क्या करती है, IPO निकालती है। आगे बढ़ते हैं। What are the chances of allotment? Allotment के क्या चांस है? अलॉटमेंट का मतलब कि अब जो जिन लोगों ने ओवर सब्सक्राइब करा है सबको तो नहीं मिलेंगे शेयर, किसी को मिलेंगे किसी को नहीं मिलेंगे, या ऐसा भी होगा कि किसी ने अगर सौ मांगे तो उसको पचास मिलेंगे। तो अलॉटमेंट का क्या चांसेस है? The share allotment plan of the IPO is likely to be announced. जो शेयर अलॉटमेंट का प्लान है IPO का, is likely to be announce, तो संभावना है उसके अनाउंस होने की ऑन वेंसडे, बुधवार को उसके अनाउंस होने की संभावना है। Chances of investors getting the shares at the upper end of price band of rupees sixty are less. Chances यानी संभावना है, संभावना किस चीज़ की, इन्वेस्टर्स के पाने की, गेटिंग यहाँ पर जिरंड हो गया, तो इन्वेस्टर्स के पाने की क्या, Shares किस पे, upper end of the price band of rupees sixty, यानी साठ के अपर बैंड में, साठ का अपर बैंड क्या हो गया, इकसठ बासठ तिरसठ हो गया, साठ का अपर बैंड हो गया दाम का। वो तो कहा ये संभावना तो जो है जी कम है। एज द IPO रिसीव्ड, क्योंकि एज यहाँ पर because the IPO received a big response from investors, क्योंकि IPO को बहुत बड़ा रिस्पॉन्स मिला इन्वेस्टर्स को, यानी साठ के हेर फेर में तो उनको जो है शेयर नहीं मिलेंगे। ओवर सब्सक्राइब हो रखा है, दाम बढ़ेगा, यानी कि प्रीमियम पे लिस्टिंग होगी तो कहीं बड़ा हुए दाम पे मिलेगा। जैसे मैंने आपको बताया कि बड़े हुए दाम यानी एक सौ पंद्रह पे लिस्ट हुआ गया जाके स्टॉक एक्सचेंज पे। However investors who don't get the allotment, लेकिन इन्वेस्टर्स जिन्हें ये अलॉटमेंट नहीं मिलेगा, can pick up the shares, वो शेयर उठा सकते हैं when the shares witness correction, जब Shares में करेक्शन होगा after listing on the stock exchange. अब एक बार स्टॉक एक्सचेंज में जब शेयर लिस्ट हो जाएंगे ना, खरीद फरोख्त होगी, उसके बाद खरीद फरोख्त होने के बाद शेयर प्राइस अपना जो होना चाहिए उस पर आ जाएगा। तो बोला यह जा रहा है कि जब एक बार शेयर प्राइस उस दाम पे आ जाएगा तब जिन इन्वेस्टर्स को शेयर नहीं मिले तब वो वहां से खरीद पाएंगे।
आगे बढ़ते हैं। Will there be a premium on listing? अभी जैसे हमने प्रीमियम की बात करी थी, क्या लिस्टिंग में प्रीमियम होगा? The company's share are likely to be listed at premium. Company के शेयर की संभावना है। अब लाइकली टू वाला स्ट्रक्चर देखो कितनी बार आ रहा है। पहले हम पढ़ चुके हैं कि लाइकली टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी तो बी आएगा। पीछे जाते हैं देखो जैसे यहाँ पर लाइकली टू यहाँ पर भी आया था ना, ढूंढते हैं, हम्म, ये रहा। तो यहाँ पर भी लाइकली टू के बाद बी दिख रहा है, फर्स्ट फॉर्म नहीं था। यहाँ पर देखो यहाँ पर भी लाइकली टू के बाद बी दिख रहा है, तो या तो लाइकली टू के बाद फर्स्ट फॉर्म आएगा या बी आएगा। Is likely to leave soon, संभावना है कि वो जल्द चली जाए, जल्द चला जाएगा। Is likely to पास, संभावना है कि वो पास हो जाएगा। तो लीव पास वो आपकी फर्स्ट फॉर्म थे, नहीं होंगे तो बी दिखेगा हमेशा। The company shares are likely to be listed at a premium, संभावना है कि कंपनी के शेयर लिस्ट होंगे प्रीमियम पे, बढ़े हुए दामों पे। Burger King's shares were quoting at a premium of seventy seventy five percent in the unofficial grey market grey market. Burger King के जो शेयर थे वो कोट हो रहे थे, यानी उनका दाम लग रहा था प्रीमियम पे सत्तर से पचहत्तर परसेंट का अनौपचारिक ग्रे मार्केट में। यानी ग्रे अनौपचारिक ग्रे मार्केट मतलब ये वो चैनल्स हैं जहाँ पर कंपनी ऑथराइज नहीं करती कि शेयर बेचे जाए उस माध्यम से। तो वैसे बाजार में तो क्या है कि इसका दाम जो है उस पर क्या लग रहा था कि सत्तर से प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत प्रीमियम पे ये लिस्ट होगा। साठ रुपये था ना, साठ रुपये को सत्तर पचहत्तर परसेंट से बढ़ा दो, वो तो वो कह रहे थे इतने से लिस्ट होगा, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कितने से लिस्ट हुआ, नाइन्टी टू परसेंट प्रीमियम पे लिस्टिंग हुई इसकी। Investors who get the allotment are likely to see a good appreciation. Investors जिन्हें मिलता है ये अलॉटमेंट, जिन्हें मिलते हैं shares, are likely to see, संभावना है, आप देखो टू के साथ बहुत फॉर्म आ गई, संभावना है कि वो देखेंगे अच्छी बढ़त, अच्छी appreciation on the listing day. जिस दिन लिस्टिंग होगी उसी दिन उनको उनके शेयर के दामों में अप्रिसिएशन दिखेंगे। यानी कोई व्यक्ति बड़े हुए दाम पे भी शेयर खरीदेगा, मान लीजिए साठ रुपये का शेयर है, प्रीमियम पे लिस्टिंग हुई, जैसे मैंने आपको बताया कि एक सौ पंद्रह रुपये पे लिस्टिंग हुई, एक सौ पंद्रह रुपये पे आपने क्या करा, हज़ार शेयर खरीद लिया मान लो, तो वो ये कह रहे हैं कि आगे क्या संभावना है कि उसी दिन उसको एक सौ पंद्रह रुपये पे भी क्या मिल जाएगा, अप्रिसिएशन मिल जाएगा, यानी खरीद फरोख्त करते हुए एक सौ पंद्रह का एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ तीस उसके शेयर का दाम हो जाएगा। The question is, सवाल ये है, should they hold the shares और बुक प्रॉफिट। सवाल ये है कि क्या उनको शेयर पकड़े रहना है या प्रॉफिट ले लेना। प्रॉफिट लेने लगा मतलब उन्होंने एक सौ पंद्रह रुपये का खरीदा, उसी दिन शेयर का दाम एक सौ पच्चीस पहुंचा, एक सौ तीस पहुंचा, शेयर बेचे, पैसा कमाया, इसको बोलते हैं बुक करना प्रॉफिट को। तो क्या ऐसा करना चाहिए या शेयर को पकड़े रहना चाहिए? At two point seven times the price sales ratio, Burger King is relatively cheap. बोल रहे हैं कि इस रेशो को अगर देखें, जो प्राइस सेल्स रेशो होती है ना, ये क्यों देखी जाती है बता देता हूँ। प्राइस टू सेल रेशो का मतलब शेयर का प्राइस उसका अनुपात देखा जाता है किससे? सेल से, कंपनी की रेवेन्यू, कंपनी की आय से। ये माना जाता है कि अगर प्राइस सेल्स रेशियो जो है ना वो कम है तो यानी शेयर अंडर वैल्यूड है, यानी शेयर का दाम कम है। प्राइस टू सेल रेशियो अगर ज़्यादा है तो ये माना जाता है शेयर ओवर वैल्यूड है, यानी शेयर का दाम ज़्यादा है। अब यहाँ पर हम देखें तो क्या देखा जा रहा है, 2.7, तो इसका मतलब ये हुआ कि शेयर अंडर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है यानी इसके आगे जाके और क्या होगी, वैल्यू बढ़ेगी। तो ये बोला जा रहा है कि 2.7 times the price sale ratio Burger King जो है कंपैरेटिवली सस्ता है अगर कंपेयर करा जाए उसको किससे, 10.4 times the price sale ratio and 6.32 times the price sale ratio of Jubilant Food Works and Westlife Development respectively. ये और कोई पब्लिक कंपनियां हैं उनके शेयर से इसकी कंपैरिजन हो रही है कि उनसे कंपेयर करें तो इस शेयर का दाम तो अभी क्या है, कम है, ये एनालिस्ट ने बोला। How has Burger King expanded in India? Burger King ने भारत में कैसे विस्तार किया है? As of November 25, 2020, as of November 25, 2020 का मतलब कि 25 नवंबर 2020 को the company had 259 company owned Burger King restaurants. Company के 259 खरीदे हुए या जिन पर उसका मालिकाना हक है इतने Burger King के रेस्टोरेंट्स हैं, रेस्टोरेंट्स थे। And 9 sub franchised burger restaurants और 9 सब फ्रेंचाइज्ड बर्गर रेस्टोरेंट थे जिनमें से 249 ऑपरेशनल थे, यानी जिसमें से 249 चालू हालत में, चलती हुई हालत में थे। As part of the franchisee agreement, franchisee agreement के तहत the company is obligated, company is obligated का मतलब कंपनी is required, company का ये कर्तव्य है, या कंपनी के लिए करना ये अनिवार्य है, क्या, to develop and open at least 700 restaurants. Company को भी, कंपनी को क्या रिक्वायर्ड है, कंपनी को क्या करना जरूरी है, उनको एटलीस्ट 700 रेस्टोरेंट खोलने हैं। कब तक? बाय दिसंबर 2026। तो Burger King की फ्रेंचाइजी का जो एग्रीमेंट है, यानी जिन्होंने Burger King की फ्रेंचाइजी ली है उनको, उनका, उन पे क्या करना ऑब्लिगेशन है कि सन 2026 के दिसंबर महीने तक उनको 700 ब्रांचें खोलनी है, इसकी 700 रेस्टोरेंट खोलने हैं। सिग्नलिंग फर्दर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट, जो कि सिग्नल कर रहा है पार्टिसिपल विच सिग्नल्स, जो कि इशारा कर रहा है किसकी तरफ, फर्दर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स, कि आगे जाके और ग्रोथ की संभावना है। अब ये क्यों जरूरी है? अगर मान लो आप इन्वेस्टर होते ना, तो आप, आपके लिए बहुत बड़ा संकेत है। आपने किसी कंपनी का शेयर खरीदा और आपको पता है कि कंपनी आगे जाके ग्रो करेगी, तो आप उसका शेयर होल्ड करोगे, बेचोगे नहीं तुरंत, क्योंकि आपको पता है कि आगे जाके इसके शेयर का दाम बढ़ेगा, कंपनी का जो मुनाफा होगा उसमें मैं हिस्सेदारी लूंगा। It has exclusive rights. Exclusive कोई चीज़ होती है वो सिर्फ आपके पास होती है, आपको, आपके पास उसके अधिकार होते हैं।
तो यानी कि उसके पास एक्सक्लूसिव राइट्स है, एक्सक्लूसिव अधिकार हैं किसी चीज़ के, टू डेवलप, विकसित करने के, स्थापित करने के, ऑपरेट करने के, एंड फ्रेंचाइज और फ्रेंचाइजी देने के Burger King branded restaurants as national master franchisee. उसके पास अधिकार है कि वो क्या कर सकते हैं, विकसित कर सकता है, स्थापित कर सकता है, ऑपरेट कर सकता है और Burger King ब्रांड रेस्टोरेंट्स की आगे फ्रेंचाइज दे सकता है बतौर नेशनल मास्टर फ्रेंचाइजी। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं। The Burger King brand is the second largest food burger brand. Burger King जो ब्रांड है वो दूसरा सबसे बड़ा ब्रांड है ग्लोबली, पूरे विश्व स्तर पर अगर देखते हैं, with over eighteen six eighteen thousand six hundred and seventy five restaurants, जहाँ पर कि उसके अट्ठारह हज़ार छः सौ पचहत्तर रेस्टोरेंट है across more than hundred countries, जो कि सौ से ज़्यादा देशों में फैले हुए हैं। What will be the impact of Covid on Burger King? Covid का क्या प्रभाव पड़ेगा Burger King पे? Covid nineteen has hit the industry hard. Covid nineteen ने इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा हिट करा है। As most of the restaurants were non operational, जैसे कि ज़्यादातर जो रेस्टोरेंट थे वह नॉन ऑपरेशनल थे, यानी काम नहीं कर रहे थे सन 2020 के पहले हाफ में। फर्दर आगे अनसर्टेन इवेंट्स, अनिश्चित जो इवेंट्स होते हैं, एंड स्टेट वाइज लॉकडाउन, और हर राज्य के जो अपने लॉकडाउन होते हैं, रिमेन अ बिग थ्रेट, वो क्या है, एक बड़ा थ्रेट है इसको कंपनी के लिए। फॉर एग्जांपल जैसे हम उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में संडे का लॉकडाउन लग रहा है, संडे को सारी दुकानें बंद रहती है, तो अब ये Burger King जैसे रेस्टोरेंट के लिए जो कि चलता ही संडे को सबसे ज़्यादा है, उसके लिए तो एक थ्रेट है ना। Burger King's debt to equity ratio, Burger King की जो डेट टू इक्विटी रेशियो है इज़ कंफर्टेबल. अब ये जो डेट टू इक्विटी रेशियो होती है ना, इसको भी बहुत सरल शब्दों में समझाता हूँ। मैं बेसिक वो आइडिया दे रहा हूँ कि निवेशक जब निवेश करते हैं तो क्या क्या देखते हैं। जैसे अभी हमने प्राइस टू सेल्स रेशियो देखा था, ऐसी डेट टू इक्विटी रेशियो होता है, और डेट टू इक्विटी रेशियो ये दिखाता है कि ये जो कंपनी है ये अपने ऑपरेशंस को किससे चला रही है, कर्जा लेकर चला रही है या अपनी कमाई वही आय से चला रही है। तो ये बोला जा रहा है कि Burger King की जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो कंफर्टेबल है at point eight times, and the CFO यानी cash flow from operating activities, cash flow from operating activities को ये समझिए कि जो Burger King का काम है उससे उसकी जो आय हो रही है हैज़ इम्प्रूव्ड, वो इम्प्रूव हो गया है। तो बेसिकली ये बहुत अच्छा संकेत है कि Burger King जो है अपने ऑपरेशन को कर्जे से नहीं चला रहा है, अपनी कमाई भी इनकम से चला रहा है, उसका जो कैश फ्लो है वो भी इम्प्रूव हो गया है फ्रॉम द नेगेटिव टेरिटरी, और वो नेगेटिव से पॉजिटिव में आ गया और कितना हो गया, एक सौ बारह पॉइंट सात करोड़ हो गया है for financial year twenty twenty. The company also plan, company का और प्लान क्या है, to use some of the IPO proceed, इस्तेमाल करना IPO प्रोसीड्स में से कुछ, सम ऑफ द की वॉइस क्या होगी, IPO प्रोसीड्स में से कुछ, IPO से होने वाली आय में से कुछ किस चीज में, टू रीपे इट्स डेट, अपने कर्जे को रीपे करने के लिए, एंड फॉर एक्सपेंशन प्लान, ये तो पहले भी उन्होंने बोला था, और विस्तार करने के लिए।
हाउएवर, लेकिन स्ट्रिंजेंट रूल्स, स्ट्रिंजेंट हो गए स्ट्रिक्ट, हार्श, कड़े, कठोर, लेकिन जो कड़े रूल्स हैं due to the new Covid wave, नए कोविड वेव के कारण, माइट डिसरप्ट, शायद डिसरप्ट कर दे, अपसेट कर दे, खलबली मचा दे, भंग कर दे, किसको, उसके प्लान्स को, एंड कुड बी रिस्की, और ये रिस्की भी हो सकते हैं for a relatively new new player, एक कंपैरेटिवली नए प्लेयर के लिए इन इंडिया जो भारत में आया है, गिवन इट्स स्ट्रॉन्ग कंपटीशन, क्योंकि उसका स्ट्रॉन्ग कंपटीशन भी है। Burger King तो नया आया है भारत में, बोला कि ये जो चीज़ें है ना, ये थोड़ा सा क्या कर सकती है, उसको परेशानी पैदा कर सकती है। और ये बात किसने बोली, ये निराली शाह ने बोली, सीनियर रिसर्च एनालिस्ट है जो सेमको सिक्योरिटीज के। आगे how is it doing on the financial front. Financial अगर हम पहलू देखें तब ये कंपनी यानी Burger King कैसा कर रहा है। Revenues from operations of the company have increased, आय उसके ऑपरेशन से, ऑपरेशन यानी जो उसके काम है, क्या है कि एक चेन है ना, रेस्टोरेंट है, तो जो खाना बेच के जो उसकी आय हो रही है वो बड़ी है, have increased from rupees three hundred and seventy eight point one crore in financial year eighteen to eight hundred and forty one point two crore in financial year twenty. बोल रहा भाई आय तो बड़ी है, ये मीनिंग हो गया, आपको पता है, स्क्रीन रोक के आप कॉपी कर सकते हैं। While the company is yet to report profit, हालांकि जबकि कंपनी को अभी भी मुनाफा दर्ज कराना बाकी है, ये येट टू वाला स्ट्रक्चर बहुत जरूरी है, is yet to और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, करे जाना बाकी है, he is yet to decide, उसका निर्णय लिया जाना भी बाकी है। It has been able to register decent gross margins, हालांकि कंपनी का भी मुनाफा दर्ज कराना बाकी है, लेकिन कंपनी जो है सक्षम रही है, हैज बीन एबल टू, सक्षम रही है क्या करने में, रजिस्टर करने में decent gross margins, EBITDA and a positive operating cash flow in pre Covid times. अब बेसिकली जो निवेश, निवेश, निवेशक है ना, वो तो समझ जाएगा उसको पढ़ के, ये सारे संकेत हैं कि कंपनियां बढ़िया चल रही हैं, वो सारे फाइनेंशियल टर्म्स है, gross margin, EBITDA, earnings before interest, tax, depreciation and amortization. मैं उनमें डीप में नहीं जाऊंगा, है ना, सारा आप घबरा जाओगे। बस ये समझ लो कि ये पॉजिटिव संकेत है कंपनी के। द वैल्यूएशन सीम्स रीजनेबल, ये जो वैल्यूएशन है कंपनी की, मूल्यांकन है कंपनी का, ये रीजनेबल लॉजिकल प्रतीत होता है व्हेन कंपेयर टू पीयर्स, जब इसको कंपेयर करा जाता है इसके पीयर्स, पीयर कौन होते हैं जो उसके इक्वल हैं, यानी मैं यहाँ पर ये बोल सकता हूँ कि Burger King जैसी कंपनियों से अगर इसको कंपेयर करें तो उसका जो मूल्यांकन है वो रीजनेबल नजर आता है। While the COVID nineteen crisis have impacted short term growth, जबकि हालांकि ये जो कोविड नाइन्टीन के क्राइसिस ने प्रभावित किया है शॉर्ट टर्म ग्रोथ को, कम समय में होने वाली ग्रोथ को, वी बिलीव, हम ये मानते हैं, द कंपनी, दैट भी आ सकता था, that the company remains well placed, की कंपनी जो है वेल प्लेस्ड है for long term growth. Well placed for long term growth का मतलब ये हुआ कि कंपनी की लॉन्ग टर्म ग्रोथ होने की संभावना ज़्यादा है।
गिवन, अब कारण बता रहा है क्यों ज़्यादा उनको ऐसा लगता है। गिवन, गिवन को आप ऐसे भी कर सकते हो, बिकॉज भी समझते हो, because of its, because of its क्या, स्ट्रॉन्ग ब्रांड पोजीशन, क्योंकि इसकी ब्रांड पोजीशन बहुत स्ट्रॉन्ग है। डाइवर्स फूड ऑफरिंग्स, डाइवर्स का मतलब जिसमें बहुत वैरायटी हो, अलग अलग प्रकार का जो फूड ऑफर करता है, इतने प्रकार के बर्गर वो ऑफर करता है। वेल इस्टेब्लिश्ड सप्लाई चेन, बहुत अच्छी जो है उसकी सप्लाई चेन इस्टेब्लिश हो रखी है। सप्लाई चेन का मतलब ये समझ लीजिए कि कहाँ से वो अपना रॉ मटेरियल लाता है, कच्चा माल उठाता है, कैसे वो कच्चा माल कंपनी तक पहुँचता है, कैसे वो फिर सेल होता है, ये सारा सप्लाई चेन में आ गया। एग्रेसिव एक्सपेंशन प्लान, जो उनके विस्तार के प्लान है बहुत एग्रेसिव हैं, तेज़ी से वो एक्सपेंड करने का भी सोच रहे हैं। कॉस्ट मैनेजमेंट एफर्ट्स, लागत को मैनेज करने के जो प्रयास हैं। And benefit from gradual recovery in the QSR industry, और जो फायदा होने वाला है ग्रेजुअल रिकवरी, रिकवरी का मतलब सबको समझ आता है, ग्रेजुअल वो चीज़ होती है जो जल्दी से नहीं होती, सडनली नहीं होती है, यानी समय के साथ साथ धीरे धीरे होती है। तो और जो फायदा होने वाला है ग्रेजुअल रिकवरी से, जो क्विक क्यूएसआर इंडस्ट्री, क्यूएसआर का हमने बात की थी ना, क्विक सर्विस वाली, पोस्ट कोविड, तो ये सारे जो हैं सारे अच्छे संकेत हैं कंपनी को लेके। और ये किसने कहा, सेमको, सेमको सिक्योरिटीज ने ये बात बोली। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसके साथ हमारा आर्टिकल पूरा होता है। कितनी सारी बातें, IPO, share, public company, private company, कितने प्रकार के इन्वेस्टर्स होते हैं। अब ये याद नहीं करनी, ये बातें सिर्फ एक बेस है कि नेक्स्ट टाइम अखबार में जब आप पढ़ोगे ना फलानी कंपनी का IPO आ रहा है, तो आपके दिमाग में अच्छा आएगा, अच्छा ये वाली कंपनी क्या कर रही है, ये वाली कंपनी अपने शेयर बेचेगी और ये प्राइवेट से पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन जाएगी। शेयर क्यों बेचेगी, क्यों बेच रही है कंपनी, दो ही कारण हो सकता है, पहला या तो एक्सपेंशन, विस्तार, या फिर कर्जे को अपने काटना है। तो ये बातें अगर आ गई ना तो अगली बार ऐसा आर्टिकल पढ़ते हुए आपको दिक्कत नहीं होगी। एनीवे स्टूडेंट्स, आपको पता है आपने क्या करना है, अलग अलग स्क्रीन पे आपको वर्ड मीनिंग दिख रहे हैं, वहाँ पर वो कॉपी कीजिए, आर्टिकल को दोबारा सुनिए और newspaper की साइट पर जाकर इसको पढ़िए। एक और इंटरेस्टिंग आर्टिकल के साथ मैं आपसे जल्द मिलूंगा। मेरी तरफ से अभी इतना ही।